नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy A14 5G vs. Poco C65 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो A14 5G में 6.6 इंच जबकि Poco C65 में 6.6 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विद्थ की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 3.07 इंच की विद्थ मिलती है बात करें थिकनेस की तो A14 5G में 0.36 इंच जबकि Poco C65 में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो A14 5G में 201 ग्राम्स जबकि Poco C65 में 192 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है चलिए अब हम दिस्प्ले की तुलना करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो A14 5G में PLS LCD जबकि Poco C65 में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियों नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, A14 5G में 6.6 इंचेज जबकि Poco C65 में 6.74 इंचेज मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन, A14 5G में 1080x2408px FHD+, और Poco C65 में 720x1650px HD+, मिलता है Screen to Body Ratio, A14 5G में 80.4 प्रतिशत जबकि Poco C65 में 82.45 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, A14 5G में 400px प्रति इंच जबकि Poco C65 में 260px प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें main camera की तो, A14 5G में 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और Poco C65 की बात करें तो इसमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो A14 5G में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Poco C65 की बात करें तो उसमें 12 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं आए अब बात करते हैं हार्डवेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे हार्डवेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीक के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टन पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो A14 5G में Mali G68 MP2 जबकि Poco C65 में Mali G52 मिलता है चिप सेट की बात करें तो A14 5G में Samsung Exynos 1330 और Poco C65 में MediaTek Helio G85 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों फोन में सेम ही 3 ओप्शन देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 4 GB 6 GB, 8 GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो A14 5G में 2 विकल्ट देखने को मिलता है जिसमें 64 GB 128 GB की storage मिलती है जबकि Poco C65 में 2 विकल्ट देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों फोन में up to 1 TB है operating system दोनों फोन में Android V13 देखने को मिलती है battery की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अईए अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों फोन में same ही 3 colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो A14 5G में 4 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 12,499 रूपीज 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,499 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,999 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 17,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें POCO C65 की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 8,499 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 9,499 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 10,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy A14 5G में 8 फाइदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें POCO C65 की तो उसमें 8 फाइदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में A14 5G आगे है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में A14 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y200E 5G है दुसरा Moto G044G है तीसरा Tecno Camon 35G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Nothing Phone 2E 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रप्या से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले